हाय, नमस्कार। गुड इवनिंग कैसे हैं आप लोग? और आज की तारीख ट्वेंटी थर्ड अप्रैल थर्सडे कल की टॉपिक थोड़ी ज़्यादा डीप हो गई थी बट आप सबको मज़ा आया तो मुझे बहुत इंकरेजमेंट मिली और आज फिर वापस पढ़ाई करते करते और <laughs> रिसर्च करते करते थोड़ा ज़्यादा डीप चला गया था। तो आप सब लोगों का वापस स्वागत है पार्ट टू में। और जो पार्ट टू है ये है कि how can we transform our thoughts and how can we impact our health. तो कल तक तो हमने थियोरी की बातें की थी, आज प्रैक्टिकल बातें हैं। आज वो टिप्स हैं कि आप क्या कर सकते हैं। और साथ दीजिएगा मेरा, बहुत डिफ़िकल्ट टॉपिक है, उठा तो लिया है हमने, बट टॉपिक है डिफ़िकल्ट और देखते हैं कहाँ तक इसको ले जा पाते हैं। तो जो भी लोग ज्वाइन हो रहे हैं सबका हाथ जोड़ करके स्वागत है, प्रणाम है आप सबको। विकी, मुकेश, दिव्या, नितेश, आप सबका स्वागत है। तो कल हमने टॉपिक को एक ऐसे मोड़ पे छोड़ा था कि जब भी आदमी एक डिसाइड करता है कि नहीं बहुत हो गया, अभी लाइफ में चेंज लानी है, तो उस समय जो फंक्शनल स्कैन होती है, जो अगर ब्रेन की इमेजिंग करके उसमें देखें तो उसमें बहुत सारे परिवर्तन देखे जाते हैं। बहुत सारा डिसऑर्डर होता है जो स्कैन में साइंटिस्ट देख के बता सकते हैं आपको। अंदर में आंधी तूफान जैसा चल रहा होता है। जब भी ऐसी स्थिति आती है तभी वो चेंज आता है, वो जो लाइफ का जो चेंजिंग मोमेंट होता है तभी आता है, right there in that moment, और वहाँ से आदमी जो पुराने से नए की ओर बढ़ता है। तो हम बात कर रहे थे कि आप अपने अनकॉन्शियस जो बिहेवियर है उसको ऑब्जर्व करना चालू करें। आप कैसे बिहेव कर रहे हैं, कौन सी हालत में, आपके ख्यालों को भी ऑब्जर्व करना चालू करें। और ये ख्याल रखना कि आप आपकी सोच नहीं है, आपके दिमाग में जो चल रहा है वो आप नहीं है। तो और इसके और अंदर डीप जाते हैं, आप कौन हैं, आप वो जो ख्याल दिमाग में चल रहा है उसको ऑब्जर्व करने वाले एक अलग एंटिटी है, मैं इंसान भी नहीं बोलूँगा, आप हैं जो आपके दिमाग में जो चल रहा है आप उसको खाली ऑब्जेक्टिवली देखना है। अपने आप को आप कैसे बिहेव कर रहे हैं एक सिचुएशन में वो दूर से देखना है। जब भी आप वो देख पाए तो आप एक जो अनकॉन्शियस प्रोग्रामिंग है उससे थोड़ा दूर निकल जाए। और ये जो अवेयरनेस है ये सबसे पहला स्टेप है, सबसे पहला कदम कि जिस दिन अपने आप को आप देख पा रहे हैं दूर से, मैं क्यों बिहेव कर रहा हूं इस सिचुएशन में, ऐसा क्यों रिएक्ट कर रहा हूं, जब भी आप ये सवाल पूछ पाते हैं, अपने आप को देख पाते हैं, तभी आप एक अवेयरनेस की एक फ़र्स्ट स्टेप पे आ गया। ये उस, उसी तरह का माहौल है या उसी तरह का सीन है। मान लीजिए कि आप अंधेरे में खड़े हैं, आपके हाथ में एक मैच बॉक्स है, बट आप वो तीली नहीं जला रहे हैं कि पता नहीं आगे रोशनी होगी तो क्या दिख जाएगा। तो कई सारे लोग हैं जो यहाँ तक पहुँच जाते हैं, बट वो स्ट्राइक नहीं करते। पता है महान कैसे बन सकते हैं, क्या-क्या तकलीफें उठानी होगी, क्या-क्या चीजें करनी होगी, लेकिन वो, और आपके लिए माचिस को दूसरा जला सकता है। कितने रुपए की क्लास कर लें, कितने भी गुरु के पास चले जाएँ, ये जो मैच बॉक्स है ना वो खुद ही जलानी होती। तो स्टैंडिंग इन द डार्क और वहाँ पे जो माचिस जलाना है, इसमें ये है कि आप तैयार हैं कि आप वो अननोन की तरफ़ जाने के लिए तैयार हैं, जो आपने ना कभी जाना, ना सोचा, ना एकदम नया है बिल्कुल। बट वहाँ पे आपके अंदर से आवाज आती है, ये बहुत तकलीफ वाला होगा, बहुत हार्ड है, ये काम नहीं करेगा, ये चल नहीं सकता, मेरी जैसे जिंदगी चल रही है नॉर्मल, वही जिंदगी अच्छी है। बहुत सारे सवाल भी आएँगे, व्हाट, वाई, हाउ, क्यों करना है, कैसे करना है, एंड ऑल that. But ये याद रखिए, ये जो हैबिट है ना, ये अनकॉन्शियस हैबिट ही है आपकी जो चली रहती है। और अनकॉन्शियस हैबिट में क्या-क्या चीजें नॉर्मली चलती हैं, मैं जरा गौर कीजिएगा। Hi Neeraj, Saurabh. Unconscious habit में हमारी चलती है कंप्लेनिंग। किसी भी सिचुएशन में एक कंप्लेनिंग चलती रहती है, उसने ऐसा कर दिया, उसने ऐसा, एक्सक्यूजेस बनाना, मैं तो करना चाहता था, नहीं कर पाया, कुछ सिचुएशन हुए। फीलिंग सॉरी फॉर योरसेल्फ, अपने आप पे दया करना, अपने आप को बहुत ही मजबूर समझना, दूसरों के ऊपर जजमेंट हमेशा पास, वो ऐसा करता तो अच्छा हो जाता, वो ऐसा करता। अभी हमारे देश में सबसे ज्यादा जजमेंट एक ही आदमी के ऊपर पास होते हैं, जो शायद सबसे ज्यादा काम भी करता होगा, मोदी। बट ये याद रखें, ये जो सारा जो कंप्लेनिंग है, एक्सक्यूज मेकिंग है, सॉरी फील करना है, दूसरों को जज करना, ये सब हमारी हैबिट है और ये सब अनकॉन्शियस हैबिट है हमारी। तो हमें क्या करना है, थोड़ा सा अवेयरनेस बढ़ाना है और उसको ड्रॉप कर देना, छोड़ देना उसको। छोड़ना आसान नहीं है। तो आपको मैं जो रिक्वेस्ट करने वाला हूँ, बड़ी विनम्रता से रिक्वेस्ट करने वाला हूँ कि अभी तक आप जिंदगी बिताए हैं और बिता रहे हैं, वो गिल्ट में है, कुछ गलत हो गया, कुछ सफरिंग भी है, किसी को खो दिया आपने, किसी ने आपके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया, उसकी सफरिंग लेकर चल रहे हैं, कुछ दर्द है, बचपन के दर्द हैं, जिंदगी के दर्द हैं, उनको लेकर चल रहे हैं, बहुत सारी अनहैप्पीनेस लेकर चल रहे हैं। तो जब तक ये सब चीजें लेके आप चल रहे हैं और हर दिन चल रहे हैं, तो आपको बहुत नॉर्मल फील होता है, क्योंकि वही आप हैं। ये फेमिलियर है, ये अनकॉन्शियस फेमिलियर हैबिट्स हैं जिसमें हम अपने आप को कंफर्टेबल महसूस करते हैं।
बट जिस दिन आप रियलाइज़ करेंगे कि आप कितने साल से खुद को एक गिल्ट में लेकर चल रहे हैं या फिर सफरिंग में लेकर चल रहे हैं तो सडनली आपको रियलाइज़ होगा ओ माय गॉड ये पिछले दस साल से मैं खुद को गिल्टी मान के चल रहा हूँ। And you just feel like yourself because वो तो अनकंडीशनल हैबिट है हमारी, चल रही। But then you start to separate from your biology जब भी आपको पता चलता है ना कि नहीं, ये गिल्ट में सोच के जो मैं चल रहा था, जो जी रहा था, ये सही नहीं है, ये मैं नहीं हूँ, तभी आपकी बायोलॉजी में चेंज आता है। और एक बहुत बड़ा फैक्टर है इसमें अनलर्निंग और रीलर्निंग करने का। अदरवाइज़ 95 परसेंट जो हमारे अंदर है, वो हमें उस क्षण में भी रोकती है। किसी नए फ्यूचर में जाने में, कुछ नया डेंजर वाला रिस्क वाला काम करने में। जैसे आपको मालूम है कि आपके ज़िंदगी में बहुत करामाती परिवर्तन आ सकते हैं, लेकिन शायद आपको मैच स्ट्राइक नहीं करना चाहेंगे, क्योंकि 95 परसेंट वजूद जो है आपका उसको रोकेगा, क्योंकि उसको फेमिलियर पसंद है। जो रोज होता है, जो रोज का ड्रामा है, वही पसंद है उसको। बट आप सुबह मान लीजिए सो के उठे और आप पुरानी प्रॉब्लम सोच रहे हैं। पुराने प्रॉब्लम कहाँ से आ रहे हैं आपके? पुराने थॉट से आ रहे हैं, पुरानी मेमोरीज से आ रही हैं, पुरानी इमोशन से आ रहे हैं। तो आपकी जो थॉट है, आपके जो विचार दिमाग में है, वो ब्रेन की लैंग्वेज है। ब्रेन कैसे समझता है? जो थॉट्स में समझता है ना, जो विचार चल रहे हैं, वो वो मन वही समझता है, ब्रेन वही समझता है। बट जो फीलिंग हम फील करते हैं बॉडी में, जो हम बोलते हैं ना गट फीलिंग, दिल में ऐसी फील हुई, तो विचार और फीलिंग में फ़र्क है। फीलिंग हम बॉडी में फील करते हैं, विचार हम दिमाग में, मन में फील करते हैं। तो जिस तरह से जो विचार है वो दिमाग की भाषा है, उसी तरह से फीलिंग जो है वो बॉडी की भाषा है। और आप जिस तरह से थिंक कर रहे हैं, जो सोच रहे हैं और जो फील कर रहे हैं, वो आपकी स्टेट है, वो हमारी स्टेट है। डॉक्टर जो डिस्पेंजा का कहना है। तो हमारी स्टेट के आगे कुछ अननोन है, और अननोन कहाँ होता है? अननोन हमेशा एक प्रेजेंट मोमेंट में होता है। मुझे मालूम है थोड़ा ये ज़्यादा डीप हो रहा है, इसको थोड़ा तोड़ने की कोशिश करेंगे, थोड़ा आसान करने की कोशिश करते हैं। तो आप में से जो भी लोग क्रिएटिव हैं, कलाकार हैं, कुछ गाते हैं, कुछ पेंट करते हैं, जो आपकी हॉबी है उसमें आप जब भी घुसते हैं और पूरी तरह से आप उसमें एंगेज्ड होते हैं, या फॉर एग्ज़ाम्पल आप दोस्तों के साथ पार्टी में होते हैं, उस समय जो आपके अंदर एनर्जी होती है, जो वाइब्रेंसी होती है, वो क्यों होती है? क्योंकि आप उस समय न फ्यूचर में हैं न पास्ट में हैं, उस वक्त प्रेजेंट हैं आप। और वो जो अवेयरनेस होती है ना, उस प्रेजेंट में रहना वो सबसे बड़ा क्रिएटिव मोमेंट होता है। तो अक्सर हम ज़िंदगी में, चाहे आप कहीं भी हो, आप यहाँ बैठे बैठे मेरे प्रोग्राम में सुनते सुनते भी आप, आपका दिमाग कहीं और जा सकता है, किसी और जगह जा सकता है और आ सकता है। ये दिमाग की फितरत है, दिमाग क्या मन की फितरत। तो उसको जब भी कंट्रोल करना हम सीख गए, तो परिवर्तन आएँगे। अदरवाइज़ आपको तो जैसे ही ये चल रही है ये क्रिएटिविटी प्रोग्रामिंग सब प्रेजेंट में है सडनली आपको पुरानी ये अनकंफर्टेबल लगेगा आपको बहुत। तुरंत में आप क्या करेंगे टीवी ऑन कर लेंगे मैच देखने चले जाएँगे मोबाइल चेक करने लग जाएँगे। ये डीप जाने से लोग भाग जाते हैं तुरंत, बहुत जल्दी भाग जाते हैं। बट चेंज जो है, ये एक बहुत हार्ड एक्ट है। इसमें आपकी विल पावर की जो शक्ति होती है ना, जो मानसिक शक्ति, उसका परीक्षण होता है। तो अगर आप लोग अभी तक जो मैंने बात की उससे सहमत लग रहे हैं तो मुझे कुछ इशारा दीजिए, कुछ बताइए, फिर हम आगे बढ़ाते हैं इसको। बट जब भी आप अपने विल पावर का इस्तेमाल करते हैं, जब भी आप चेंज की तरफ़ आगे बढ़ते हैं, तभी आप अपने स्वास्थ्य में पॉजिटिव परिवर्तन ला सकते हैं। एंड जब भी आपको छोटे छोटे कुछ चमत्कारिक चीज़ें दिखाई देती हैं अपने विल पावर और अपनी सोच से अपनी चीज़ों को परिवर्तन करने में तो सडनली आपको लगता है, अरे वाह, ये तो कमाल, ये तो काम करता है। और वो जो मोमेंट ऑफ़ ट्रुथ होता है, जिसमें आपने अपनी ज़िंदगी में कुछ पॉजिटिव चेंजेस किए हैं, फिर आप उसको आगे भी लेके जा सकते हैं। It's like kind of losing your mind but आपके दिमाग के कुछ हिस्से हैं जिनको आपको लूज भी करना चाहिए। जैसे बैड हैबिट्स इनसिक्योरिटी जो लेकर चल रहे हैं, पुरानी दुख, पुरानी माइजरी बहुत पहले कुछ खो दिया, उसको लेके अभी भी जी रहे हैं, उसको छोड़िए। बट कुछ अच्छी आदतें हैं, हंसमुख हैं आप हाँ दिल से अच्छे हैं, आपकी दोस्ती बड़े अच्छे लोगों से, उनको लेके आगे चलिए। और थिंकिंग जो है, ये पास्ट में लेके चलना, पुरानी चीज़ें सोचते रहना, ये तो फिर पुरानी ज़िंदगी ही चलती रहेगी आपकी हमेशा। ये एक तरह से है जैसे आप स्ट्रेस में जी रहे हो, आपके जीवन में बहुत स्ट्रेस हो, तो आप क्या, आप स्ट्रेस में जब भी होते हैं, जब भी आप चिंता में होते हैं, तो आप हमेशा सर्वाइवल मोड में होते हैं, एक इमरजेंसी की सिचुएशन में जी रहे होते हैं। एक फोन कॉल आपका स्ट्रेस बढ़ा देता है, एक ईमेल स्ट्रेस बढ़ा देता है, एक कोई सिचुएशन में आपकी स्ट्रेस बढ़ जाती है, तो आपको लगता है आप स्ट्रेस के समय में क्रिएटिव हो सकते हैं? जब भी आपका दिमाग शांत नहीं हो तभी आप कुछ नया क्रिएट कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि क्रिएशन का टाइम ही नहीं होता। बट आप जो लोग अपने आप को, जो डिस्पेंजा ने पूछा, जो अपने आप को हील कर पाए, ठीक कर पाए, उनसे पूछा कि आप में चेंज क्या हुआ, तो उन्होंने बोला मैं एक तंग आ गया था अपने सिचुएशन से, अपनी बॉडी से, वो दर्द से, वो परेशानी से, और मैंने तभी के तभी डिसाइड किया कि मैं चेंज करूँगा। और वो जो मोमेंट होती है ना उसमें कि नहीं है मुझे चेंज करना है, तभी से बॉडी अपनी आप की हीलिंग को भी उसी मोमेंट में शुरुआत करती है। और वो जो मोमेंट है उसके बाद आदमी में बहुत सारी हैप्पीनेस, जॉय, लाफ्टर देखी जाती है, खुशहाली आती कैसे आती आगे देखेंगे उसको। और जब भी वो आदमी जो बहुत ही आ, क्या बोले बीमार था, आ, बेड पे भी हो सकता है, लेकिन जब भी उनमें जो पॉजिटिव परिवर्तन आते हैं तो उनके आजू बाजू के लोग देख के बोलते हैं क्या हो गया इसको, कल तक तो ये बहुत ही बीमार था, बहुत ही सैड सा दिख रहा था, सडनली आज बहुत ही पॉजिटिव है, हाँ कुछ तो परिवर्तन आ गया। तो क्या परिवर्तन है आगे देखते हैं।
Okay, hi, am I being audible? Just let me know if I am audible. So अगर आपको अपनी स्टेट ऑफ माइंड चेंज करनी है तो आपको आ, कुछ तो बिहेवियर में चेंज करना होगा। ये जो मॉर्निंग रूटीन्स हैं बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो अगर आप सुबह सुबह अपने दिमाग को एक पॉजिटिव स्टेट में लेकर रख पाए तो दिन तो अच्छा जाएगा, है कि नहीं? तो आगे कैसे कैसे उसको देखते हैं। और कुछ तो लोगों के कमेंट आए। हाय हाय विकी, मुकेश, दिव्या, नितेश जी, सौरभ शर्मा, नीरज तिवारी जी, अर्चना कुशवाहा, पापा, सुधीर जी, Abhinav, Pushkar, Sandeep, Anil, thank you Sandeep for joining. <laughs> Sandeep, why you saying depressed sir? Uh, hi Ujjwal, hi Vikas, Abhinav ji, Priya Ranjan Nayak, hi, absolutely correct. Soma Mandal ji बोल रहे हैं, दुर्गेश पांडे जी, छवि भाई, thank you so much, thank you. So अगर आपको अपनी स्टेट ऑफ माइंड चेंज करनी है तो एक मॉर्निंग हैबिट में परिवर्तन लाना है। आप याद रखें कि मेरी जो आज की जो जिंदगी है ना, ये मेरे पुराने थॉट्स के हिसाब से चल रही है। अभी मैं आपको खुद की एग्जाम्पल बताता हूँ। मेरे जीवन में एक समय आने तक काफी हद तक मैं एक नेगेटिव परसेप्शन में रहता था, काफी हद तक नेगेटिव परसेप्शन थी। और ये सोच कि लाइफ इज स्ट्रगल, बहुत हार्ड काम करेंगे तो आपको कुछ मिलेगा, आपको जिंदगी में सब कुछ एक साथ नहीं मिल सकता, पता नहीं सब कहाँ से विचार जो आए थे, बट ये बड़े प्रिडोमिनेंट थे। और एक चमत्कारिक परिवर्तन भी उसके बाद आया है 2012-13। हाय ध्रुवजीत, तो मतलब एक और किसी ने सोच भी दिमाग में डाली थी मेरे, ये बहुत पहले की बात है, जब मैं पहली बार ट्रेनिंग में आया था ना, तो किसी ने बोला कि अमित बाबू आ तो रहे हैं ट्रेनिंग में, बट याद रखिए कि सरस्वती और लक्ष्मी साथ में नहीं जाती। आपने भी सुना होगा, आपने सुना होगा ये कि विद्या और जो लक्ष्मी है साथ नहीं जाती। मेरे दिमाग में बात थी नतीजतन कई सालों तक अच्छा काम करते हुए भी पैसे नहीं बढ़ते थे, क्योंकि मेरे दिमाग में तो बिलीव थी कि सरस्वती और लक्ष्मी नहीं जाती। और मैंने अपनी लाइफ में बड़े-बड़े चीजें मैनिफेस्ट की, नेगेटिव चीजें लेके आया कई सारी। सोनी के साथ एक बहुत हादसा हो गया, वो आज जिंदा है हमारे साथ, बड़ी बहुत बड़ी कृपा है भगवान की। तीन फ्लोर से लिफ्ट में नीचे गिर जाना, मल्टीपल फ्रैक्चर, एसिटाबुलम क्रश्ड, तीन महीने बेड पे रही हैं और उसमें से वो निकल के खड़ी हुई हैं, उनकी will power. But कहीं ना कहीं हद तक मैं भी उसके लिए गिल्टी था। मेरे खुद की लाइफ की परसेप्शन, सोच वो जो थी बड़ी नेगेटिव थी मेरी, एक विक्टिम वाली सोच थी मेरी, बट वो चेंज हुई एक माइंड पावर वर्कशॉप अटेंड करने के बाद। और 2013 के बाद से तो फिर ऐसे चलना चालू हुआ है। बीच बीच में लग जाती है, ब्रेक लगती है, बट उसमें वापस हम उसको चलाने की कोशिश करते हैं, राइट?
थोड़ी डीप हो गई है टॉपिक। तो आप सबसे रिक्वेस्ट क्या है, आपको सबसे पहले अपने थॉट्स का चार्ज लेना है। आपके दिमाग में, आपके जो मन में जो विचार चल रहे हैं उस पर कंट्रोल पहले डालना है। उसके बाद आपके एक्शंस पे कंट्रोल ऑटोमेटिक आएगा। फिर आपकी फीलिंग्स, आप क्या फील कर पा रहे हैं किसी भी सिचुएशन में, किसी भी मोमेंट में, और उन सबसे ऊपर आपकी सेल्फ टॉक क्या है। सेल्फ टॉक, आप खुद से क्या बात करते हैं, खुद को आप क्या समझाते हैं, खुद को क्या बोलते हैं, खुद को क्या बेचारा समझते हैं, सॉरी फील करते हैं कि खुद को पावरफुल महसूस करते हैं। तो जब भी आप, मैंने में थोड़ी से चेंज हुए पॉजिटिव थॉट्स में, उसके बाद मैंने बहुत सारी चीजें, मैंने एक, एक मजाक मजाक में आपको बोला था ना ट्रैफिक वाला एग्जाम्पल कि मैं ट्रैफिक में नहीं फंसता। तो जब भी एक डेढ़ घंटे प्लेन रुकने के बाद वेब शिवा को बोला कि शिवा आप बोलो तो प्लेन रुकवा दे, मतलब उड़ने को बोले तो वो हंसे और एक पांच मिनट के अंदर में प्लेन उड़ी थी। तो ऐसे जब भी आप मैनिफेस्ट करने लगते हैं कुछ छोटी छोटी चीजें, मजेदार चीजें, तो आपको बड़ी खुशी होती है, आपको लगता है कि आपके हाथ में क्रिएटिविटी की पावर है। एक और चीज, आपको बहुत सारे लोग बोलेंगे वो इंसान ठीक नहीं है, वो ऐसे बिहेव करेगा। आप पहली बार उनसे मिलने जा रहे हैं और किसी दूसरे की सुनी हुई बात पे किसी भी आदमी को जज मत कीजिए। आपकी पहली इंटरेक्शन उनसे, किसी से मिलने जा रहे हैं, किसी ने गलत पिक्चर आपको दिया है, अलग पिक्चर दिया है, आप उसको बिल्कुल मत मानिए। आप जैसी सोच लेकर जाएंगे सामने वाला वैसा आपसे बिहेव करेगा। लेकिन अगर आपकी सोच पहले से ही है, जैसे मेरी थी पहले, नेगेटिव परसेप्शन लेके चलना, लोगों को शक से देखना, जल्दी भरोसा नहीं करना, तो ये वैसे ही चीजें होती रहती है लाइफ में। तो क्रिएटिविटी थॉट जो है हमारे, वो एक्शन और वो हम मैनिफेस्ट करते हैं। प्रिया रंजन पूछ रहे हैं how can I control thought और any past pain. Good question, हम आ रहे हैं उसके ऊपर प्रिया। तो अपने जो आपकी जो ख्याल है ना, और बाकी लोग भी जिनके दिमाग में चल रहा होगा, और मैं किसी का मैटर स्किप नहीं कर रहा हूं आज, सबके मैटर इसमें आएंगे, पुष्कर आपकी भी मैटर आएगी, तो साथ में रहिए थोड़ा। तो मैं बोल रहा था कि सेल्फ टॉक जो है ना, उसको कंट्रोल करना चालू कीजिए थोड़ा। एक बात याद रखिए, एक जो स्टोरी जो आप खुद को बता रहे हैं ना, या मैं जो स्टोरी अपने आप को खुद को बता रहा हूं कि ये दुनिया कैसी है क्या है, ये मेरा परसेप्शन है दुनिया का, कैसे मैं दुनिया को देख रहा हूं, और उसके हिसाब से दुनिया आपके साथ बिहेव भी करती है। और अक्सर लोग बोलते भी हैं मुझे पता था ऐसा होने वाला है। कैसे पता था भाई? कुछ अनुभव थे, पुराने अनुभव, उनको लेकर आप पूरी जिंदगी चलेंगे तो पूरी जिंदगी वैसी रहेगी। वही तो पूरा फंडा है कि आपको अगर लाइफ में परिवर्तन चाहिए तो आपकी पुरानी सोच, पुराने विचार, पुराने हैबिट, पुरानी फीलिंग्स को चेंज करना होगा। बट ये 95% आपकी जो बॉडी है उसको चेंज करने को रेसिस्ट करेगी, आपको तकलीफ में लेके जाएगी, वापस लेके जाएगी। तो आप हैं मेरे साथ?
एक रात को एक मूवी देखी, ये जो डिस्पेंजा साहब ने ही बनाई थी दस साल पहले। मूवी का नाम है what the bleep do we know. Bleep आप समझ गए होंगे, यूट्यूब पे है, मैं आज कमेंट में लिंक डालूँगा। ये क्वांटम वाली मूवी है, इसमें दुनिया के टॉप क्वांटम फिजिसिस्ट हैं, साइकियाट्रिस्ट हैं, माइंड के लोग हैं, और उन्होंने ये बताया कि हम जो दुनिया देखते हैं वो तो हमारी न्यूटोनियन दुनिया है, थ्री डी में देखते हैं हम, क्या लंबाई चौड़ाई गहराई बस, बट दुनिया ये नहीं है। ये तो जो दुनिया दिखाई देती है, उसके बाद जो है, उसके बाद की जो दुनिया है वो क्वांटम की दुनिया है। दुनिया में आपको ये बहुत ही आश्चर्यजनक बात लगेगी कि 99.99% जो स्पेस है वो खाली है, मैटर भी नहीं है, वो क्या है किसी को नहीं मालूम। और हम जिस दुनिया को देख रहे हैं जो थ्री डिमेंशनल है, जिसको हम टच फील सेंसेस से कर सकते हैं, उसको ही हम रियलिटी मान के रहते हैं और उसी में दुख सुख सब अनुभव कर लेते हैं। तो अगर आपको अपनी लाइफ में बड़े वाले परिवर्तन करने हैं, बड़ी वाली बीमारी ठीक करनी है, इमीडिएटली बहुत सारे चेंजेस लाने, तो डॉक्टर जो डिस्पेंजा का कहना है कि आपको इस दुनिया से थोड़ा सा डिटैच करना होगा। उसके लिए क्या स्टेप्स है, हम आ रहे हैं उसके ऊपर में। सेल्फ टॉक, ध्रुव ज्योति पूछ रहे हैं कि सेल्फ टॉक क्या होती है। सेल्फ टॉक वो होती है जब आप, आप अकेले होते हैं ना, तो आप अपने आप से क्या बातें करते हैं, वो सेल्फ टॉक होती है, खुद से जो बातें आप करते हैं। Vasu, I am not even talking interstellar. ये जो 99.99% स्पेस खाली होना ना, ये यूनिवर्स में भी देखा गया है, जो what ever universe we know, ये एक एटम के अंदर भी देखा गया है। इवन एक जो एटम होता है वो भी 99.99% खाली ही होता है। आगे आते हैं हम उसके ऊपर। हाँ, तो हमने एक कहानी खुद से बना रखी है। हमारी जो बिलीफ है लाइफ में कि लाइफ बहुत हार्ड है, हम्म, बाकी जो लोग हैं मुझे अच्छे से ट्रीट नहीं कर रहे हैं, लाइफ में ऐसा ही। मान लीजिए हम उस वो बंदा हट गया तो आपकी लाइफ में आपका बॉस प्रॉब्लम है, बॉस चेंज हो गया तो क्या आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है? मैंने तो लोगों को जिंदगी भर स्ट्रगल करते देखा है, उनके कितने घनेरों बॉस चेंज हुए, कुछ परिवर्तन नहीं हुआ। प्रॉब्लम बॉस में नहीं थी, आपकी जो सोच थी, आपकी जो मेंटल स्टेटस थी, उसमें प्रॉब्लम थी। अदरवाइज तो बॉस चेंज हो गया तो इमीडिएटली सब कुछ ठीक हो जाना चाहिए ना उस आदमी की जिंदगी में। सो, हम हम वायर्ड हैं टू बी क्रिएटिव। हमारे दिमाग में ऐसा है कि हम नया कुछ कर सके, हम नया कुछ क्रिएट कर सके, लेकिन हम पास्ट में रहना ज्यादा पसंद करते हैं, वो कंफर्टेबल है ना।
और जब हम पास्ट में रहते हैं, स्ट्रेस में रहते हैं, तो हम क्या करते हैं? हम स्ट्रेस वाले हार्मोन क्रिएट करते हैं। हम स्ट्रेस में रहते हैं तो हम सर्वाइवल वाले मोड में रहते हैं, इमरजेंसी वाले मोड में रहते हैं, तो दिल तो खुलती नहीं उस समय। दिल खुलता नहीं तो नई चीज कहाँ से सीखेंगे? वो पुराना गिल्ट, पुरानी तकलीफ, वो सब लेके चलते रहेंगे हम। किसने क्या किया, हमने क्या किया, ये हिसाब किताब चलता रहेगा। और जो जो स्ट्रेस में चलना है, और जब तक आप स्ट्रेस में रहेंगे तो आप अच्छे फ्यूचर में आपका बिलीफ ही नहीं होगा, बिकॉज आपको सोचने की समय ही नहीं है। आप कहाँ से नई चीज क्रिएट करेंगे? तो चॉइस तो आपकी है, उस हालत में भी चॉइस आपकी है कि आप उठें, सुबह में उठें और एक नई विजन से डिफाइंड होना कि पुराने फ्यूचर में जो चल रहा था उससे नहीं, पुरानी मेमोरी से नहीं, आज से मैं क्या करने वाला हूं मैं डिसाइड करूंगा। पीछे जो हुआ जाने दीजिए ना उसको। जितने भी लोग जिनकी जिंदगी में मिरेकुलस चेंजेस हुए हैं, कमाल के परिवर्तन हुए हैं, उन सब लोगों ने एक दिन खाली, जो डिस्पेंजा साहब ने पूछा ऐसे सैकड़ों लोगों से कि आपने भाई साहब किया क्या ऐसा कि आपकी जिंदगी में ऐसे परिवर्तन आ गया? बोले नहीं यार बहुत हो गया था, अब मैंने तभी डिसाइड किया, मैंने जस्ट अपना दिमाग बना लिया कि ना यार ये नहीं, मेरे को ठीक करना है अपने आप को। तो ये जो फर्म इंटेंशन है ना कि मेरे को चेंज करना है, मेरे को ठीक करना है, और ये जो एम्पलीट्यूड है डिसीजन की, ये जो तीव्रता है, जो आपके सोच की जो तीव्रता है, और ये जो ये एक एक तरह की एनर्जी बनाती है, और ये जो एनर्जी है वो आपके जो हार्ड वायर्ड प्रोग्रामिंग है दिमाग की, उससे बड़ी एनर्जी है। मुझे चेंज करना है, मैं तंग आ गया हूं इससे, इस हालत से। तो जब भी आप ये खुद से बोलते हैं ना, आप अपने आप को थोड़ा पुरानी वाली अपनी स्थिति से खुद को अलग भी कर पाते हैं। आते हैं हम इसके ऊपर और देखते हैं और क्या लोग लिख रहे हैं। आ, Anil, why depressed? First you have to want to come out. Yes, we have to come out with the depression. I'll, I'll talk to you. कैसे डिप्रेशन आगे आ रहा है वो? Uh, how to come out of depression. Self talk could be positive. Dhruvajyoti Goa, self talk could be positive, but 95% of the time ये बॉडी के फीलिंग में नहीं आएगी। बॉडी के फीलिंग में पॉजिटिव टॉक जब आता है जब भी आप अपने डिफिकल्ट और अनकंफर्टेबल सिचुएशन में जाकर कुछ नई चीजें करते हैं तो। अदरवाइज खाली सोच सोच के तो अमीरी नहीं हो जाती है। एक एंगल है art of attracting things in your life, but manifestation without action doesn't happen. So even the law of attraction has a big amount of action in it. So yeah, being positive is good, but let's see. Hi Pankaj, आप पहले बार आए हैं और बढ़िया है, आगे बढ़ते हैं। तो अभी ये इमोशनल कंडीशनिंग जो है हमारी बॉडी की, हमारे शरीर में बीमारी चली, इस पे एक इंटरेस्टिंग सी कहानी सुनाना चाहता हूं आपको। क्रिस की बात हमने पहले भी की थी, तो क्रिस बीट्स कैंसर करके एक वेबसाइट है, मैं उम्मीद करूंगा आप लोग उस पर जाएं, चेक करें।
2003 में जब क्रिस की उम्र खाली 28 साल थी, उनको स्टेज थ्री सी का कोलोन कैंसर बताया गया था डॉक्टर ने। और कैंसर जो थी तभी तक लिम्फ नोड तक में फैल गई थी। तो आप जो जो भी साइंस से रिलेटेड हैं, आप समझ पाएँगे कि लिम्फ नोड तक कैंसर पहुँचना मतलब फैल जाना है और काफ़ी डेंजरस होता है क्योंकि वो वहाँ से फटाफट बढ़ता है। क्रिस ने सर्जरी कराई, लेकिन उन्होंने डॉक्टर्स को बोला, मैं कीमोथेरेपी नहीं कराऊँगा। क्या किया उन्होंने? एक बहुत ही ये पॉजिटिव सोच थी उनकी और उन्हें डाइट में भी चेंज लाए और नेचुरल नॉन टॉक्सिक थेरेपीज करना चालू की। उनका बेसिक बिलीफ यही था कि ये जो अट्ठाईस उम्र में मेरी बॉडी ने इतना खतरनाक से कैंसर पैदा किया है तो मेरी जो बॉडी है यही इस कैंसर को ठीक भी कर सकती है। और ये जो सोच थी उनकी, इस सोच से हाय नथिंग सो उनकी सोच थी कि ये मेरी बॉडी ने कैंसर क्रिएट किया तो मेरी बॉडी ठीक भी कर सकती है। आज हम 2020 में हैं और क्रिस कैंसर फ्री हैं, हेल्दी हैं, वेबसाइट चला रहे हैं जिसमें उन्होंने अभी तक हज़ारों कैंसर के मरीजों को यह बताया कि कैसे आप अपनी बीमारी से अपनी सोच में परिवर्तन ला करके, मेडिटेशन करके, सही डाइट लेकर के अपने आप को ठीक कर सकते हैं। तो उनसे भी ये जो जब हीलिंग शुरुआत होती है, जब मिरेकल की शुरुआत होती है, तो उस जो सिचुएशन में आप सुपर पावरफुल होते हैं, बड़े पावरफुल होते हैं आप। आप में से कुछ लोग जानना चाहूँगा, क्या आपने कुछ सोच सोच के अपनी लाइफ में मैनिफेस्ट किया है? कुछ अच्छी चीज़? कोई एक सोची हो, जैसे सौरभ बता रहे थे कि जो गाड़ी आप खरीदने की सोचने लगते हैं, वही गाड़ी, वही कलर आपको दिखाई देती है। अगर आप लोगों को ऐसे, ऐसे कुछ एग्ज़ाम्पल दिखे हैं तो बताएँ। कोई चीज़ जो बड़ी शिद्दत से आपने चाहिए, किसी ने आपको गिफ्ट दे दी? एक हुआ था हमारे साथ। डिजिटल कैमरा डिजिटल कैमरा सोचते रहे सोचते रहे सोचते रहे, खरीदेंगे खरीदेंगे। बहुत पहले की बात है, थोड़ी गरीबी की बात है, तो उसमें पैसे कम हुआ करते थे। तो हमने जैसे ही जाकर के पैसे जमा करके विजय सेल्स हुआ करती थी, तो विजय सेल्स से एक डिजिटल कैमरा सैमसंग का खरीद के लाए। और मालूम है जिस वीक खरीद के लाए ना, उसी वीक कंपनी ने same camera same model gift में दिया। अब बताइए, तो हम इतनी शिद्दत से उसको चाह रहे थे कि भगवान तो लगा हुआ था, हम थोड़ा सा अपने उतावलेपन में जाके खरीद लाए, बाद में वो कैमरा आ गई। तो नीलवी अगर आपको याद होगा तो वो कैमरा आपके पास गई थी, वो डिजिटल कैमरा। यस विकास, कैसे आपने मैनिफेस्ट किया अपनी लाइफ में कुछ पॉजिटिव चीज़ बताएँ मुझे। आगे बढ़ते हैं। आप में से कितने लोग हैं जो रात को सोते हैं और सपने में आपको सडनली ये ख्याल आता है कि आप सपना देख रहे हैं? बहुत डरावना सपना भी हो सकता है, बहुत अच्छा सपना भी हो सकता है, बट आप you suddenly realise that you are dreaming and are you able to change your dream? अच्छा चलो ये सपना चल रहा है, थोड़ा इसको कंटिन्यू करते हैं, अच्छा वाला है तो। जब भी आप ये कर पाते हैं, जब भी स्टेटस में पहुँचते हैं, इसको हम बोलते हैं ल्यूसिड ड्रीमिंग।
तो जो चीज आप सपने में मैनिफेस्ट कर पा रहे हैं, that means आपका दिमाग काम कर रहा है उसमें, और आप उस हालत में खुद को रोक कर सोच पाते हैं, कर पाते हैं। That means ये एक इशारा है नेचर का कि आपके अंदर क्रिएटिविटी पूरी भरी पड़ी है और ये लाइफ भी आप ल्यूसिड ड्रीमिंग के हिसाब से जी सकते हैं। तो देखते हैं कुछ, या Dhruv Jyoti, it happens. Yes, my transfer back to Delhi from Mumbai. Chhavi भाई आपने सोच सोच के अपना ट्रांसफर करा लिया, फैंटास्टिक। ध्रुव ज्योति बोल रहे हैं हाँ होता है। Anil Sandeep, able to dream, always beautiful angels, fantastic. Supriya Shetty is saying yes. So आप सब ना, और ये, ये जो हम बात कर रहे हैं ना, कहने को तो बड़ी डीप बात है, लेकिन बड़ी दिल के करीब बात भी है। ये हम सब कहीं ना कहीं महसूस करते हैं। मैं एक और एग्जाम्पल आपको बताना चाहूंगा। आप सब में एक सुपर पावर जो है, जो कि इंटरनेट, टेलीफोन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और सबसे ज्यादा पावरफुल है, उसमें ये भी काम, ये मतलब यूएसए में है, आपकी यहाँ है कि कहाँ है, आप किसी भी अपने जो करीबी आपके दोस्त हैं, फैमिली मेंबर्स, उनके बारे में डीपली सोचिए और देखिए कैसे वो आपको फोन कर लेंगे, या फिर उनका आ, कुछ ऐसा फोन आएगा कि अरे मुझे याद कर रहे थे क्या। ये जो फीलिंग है, इसको आप न्यूटोनियन जो फिजिक्स है उससे नहीं समझा सकते, थ्री डी में आप नहीं समझाते, हमारी सेंसेस भी नहीं समझा सकते। लेकिन ये क्या नहीं होती? होती है। आप में से कितने लोगों को ऐसा अनुभव हुआ है कि आप किसी भी एक सिचुएशन में हो और आपको लगे कि अरे ये तो पहले हो चुका है मेरे साथ, एग्जैक्टली वो बंदा ऐसा चल के आएगा, वैसे बोलेगा, और आपके दिमाग अरे मैं तो ये पहले देख चुका हूं। इसको डेजा वू की फीलिंग बोलते हैं। बट ये कैसे, कहां से आ गया आपके दिमाग में? अगर आप सपने में भी आप कुछ सोच रहे हैं या फिर रियल लाइफ में सडनली आपको ऐसी, ये, ये, ये कहां से होता है, ये डेजा वू कहां से होता है? ये सब क्वांटम है। ये न्यूटोनियन फिजिक्स में एक्सप्लेन करना बहुत डिफिकल्ट है। टेलीपैथी is quantum. कैसे हम कनेक्टेड हैं एक दूसरे से? संदीप, नींद क्यों नहीं आती, उसके पीछे भी कई कारण हो सकते हैं, हम बात करेंगे उसके ऊपर, स्लीप के ऊपर हमारा एक स्पेशल टॉपिक होगा। तो फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप लूसिड ड्रीमिंग करने आप क्रिएट करते हैं, अपने सपने को कंट्रोल कर सकते हैं, तो मुझे एक बात बताएं, अगर आपको जिंदगी में बहुत सारे पैसे चाहिए और आप हमेशा स्कारसिटी की सोचें तो आपके पास पैसे आएंगे क्या? अगर आपको बहुत सारे पैसे चाहिए तो आपको पैसे वाले के जैसे बिहेव करना शुरू करना पड़ेगा। भले आपके पास जितनी दमड़ी हो ना, उसी में से लोगों को शेयर करना चालू कीजिए, देखिए आपके पास पैसे आएंगे। आप जितना शेयर करेंगे ना, उससे ज्यादा आपको मतलब इन्फिनिट टाइम्स में पैसे रिटर्न आएंगे। आपने जहां सोचा भी नहीं होगा उधर उधर से पैसे आना चालू करेंगे। अगर आपको आ, मास्टर बनना है, आपको एक बहुत अच्छा खिलाड़ी बनना है, तो क्या आप दूसरे पर जजमेंट पास करते रहेंगे कि दूसरे को मदद करते रहेंगे? आपको अगर मुझे बहुत अच्छा बॉस बनना है तो मुझे जजमेंट छोड़ के लोगों की मदद करनी होगी।
अगर मुझे हिस्ट्री में बहुत शानदार बनना है कि सब याद रखें मुझे, तो मुझे अपने जीवन के हर क्षेत्र में शांति लानी होगी। ये नहीं कि इसके साथ अच्छा बिहेवियर, दूसरे के साथ अलग बिहेवियर, अल, तो अलग-अलग लोगों के साथ भी मेरा बिहेवियर। अब चाहे वो, मैं तो एक कभी-कभार बोलने में बोल जाता हूँ कि आप किसको किस तरह से ट्रीट करते हैं, ये डिपेंड नहीं करता कि वो वॉचमैन है, कि वो ड्राइवर है, कि वो कंपनी के सीईओ है, वो तो इंसान ही है ना। तो आपको अगर थोड़ी ग्रेटनेस दिखानी है तो सबके लिए आपकी जो लेवल ऑफ जो रिस्पेक्ट है एक ही होनी चाहिए। और यही लॉ है, ये क्वांटम फिजिक्स की लॉ है। तो coming back to the manifestation part, hi Chhavi, what's are you not getting the video और द ऑडियो? क्या लैग हो रहा है बताएँ जरा। I just wait for a moment so that it subsides down. क्या आप सब लोग अच्छे से सुन पा रहे हैं? जरा कंफर्म कर दें कि ये खाली छवि की लाइन में प्रॉब्लम थी कि ओवरऑल सब लोग को प्रॉब्लम आ रही है। Then we can continue. Hi, I'm not getting any responses. Looks like there might be some glitch. तक देख लें कौन से कौन से लोग हैं। या मिश्रा जी बोल रहे हैं, remember and follow of one of your saying, once you said whenever I have bad thoughts then give signals to body by pinch. I started wearing a rubber band in my wrist. Thank you, uh, Naveen ji, बहुत बढ़िया। When I felt bad, negative, just give a small current to body and within a week my mind stopped thinking negative. Okay, Anchal, thank you. सुन पा रहे हैं, अच्छी बात है। अब यहाँ फेस भी देख लेते हैं। Okay, thank you so much. So uh, no clear problem. Chavi bhai, looks like there might be some uh, uh, bandwidth issues. So people here are confirming, so we'll go ahead. And if you have missed some part, I what I uh, request is we can always go and watch the video. Uh, मैं YouTube के लिंक भी डालने की कोशिश करूंगा। सो, जब भी आप विजुअलाइजेशन की स्टार्ट करते हैं, सोचना चालू करते हैं कि हमें लाइफ में क्या-क्या चाहिए, बॉडी में क्या परिवर्तन लाने हैं, और आपके जो फीडबैक जो आपको यूनिवर्स से मिलना चालू करेगी, जब भी आप पॉजिटिव चीज लेके आएंगे, आपके लाइफ में सिंक्रोनिसिटी होगी, आपको नए-नए लोग मिलेंगे, उस नई ख्याल से मिलने जुड़ने वाले, आपको नई अपॉर्चुनिटी मिलना चालू होती है, नए-नए कोइंसिडेंसेस होना चालू होते हैं और सेरेंडिपिटी होती है। तो साइंस के लोग हैं वो सेरेंडिपिटी का मतलब मुझे समझाएंगे जरा कि सेरेंडिपिटी क्या होती है। Sandeep is saying I saw some places and where I went in my, oh nice nice nice, very good very good. तो आप तो एक्चुअली मैनिफेस्ट कर पा रहे हैं, जो आप सोच रहे हैं आप आपकी लाइफ में वो मैनिफेस्ट हो रहा है। संदीप, मैं भी पूछना चाहूंगा, अब आप जो कार ड्राइव कर रहे हैं या जो बाइक, वो तो कभी आपने सोचा ही होगा ना कि मैं एक दिन ये, ये बाइक खरीदूंगा, कि सडनली ऐसे ही गए और कोई भी बाइक खरीद ली? नहीं ना, आपने थोड़ा उसमें सोचा होगा, थोड़ा टाइम इन्वेस्ट किया होगा, थोड़े इमोशंस लगाए होंगे।
और जब भी आप ये मैनिफेस्ट कर पाते हैं तभी आपको सडनली ये रियलाइजेशन भी होती है कि वाओ I am powerful, मैं तो अपनी जिंदगी में ये सब चीजें कर पा रहा हूं। और फिर उसके बाद एक सब धीरे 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 वो शुरू होता है होना कि ये जो फीलिंग है ना कि I am the creator, मैं जो चाहूं धीरे धीरे कर सकता हूं अपनी लाइफ में। या good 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 good. But जो एकदम बहुत ही बहुत ही मरनासन वाली अवस्था में लोग होते हैं, really really sick people, really really sick people, तो उनसे डॉक्टर्स ने पूछा कि आप तो बहुत ही मतलब बीमार से थे, आपका ये परिवर्तन लाइफ में कैसे, ये परिवर्तन कैसे आ गया? तो उन्होंने बोला कि मैंने, हम, मेरी जो जीन्स थी ना, जो डिसीज को, जो कैंसर वाली जो जीन्स थी, जो नेगेटिव इमोशंस थी, बिहेवियर थी, जो मेरी थॉट थी, उसको मैंने डाउन रेगुलेट किया और मैंने जो मेरी जीन्स थी जिससे हेल्थ आती है, मैंने उस पर ध्यान दिया और उसको लेके आया। तो जॉ डिस्पेंजा बोलते हैं कि उनके वर्कशॉप में तो ये तो स्कैन पे वो देख पाते हैं कि लोग चार दिन में, चार दिन की मेडिटेशन में, चार दिन के पॉजिटिव थिंकिंग में, चार दिन की नई थॉट और बिहेवियर और एक्शन में आपके जीन्स के एक्सप्रेशन चेंज कर सकते हैं। Genes that help restoring the balance of cancer cells and tumour, वो जीन्स जो कि स्टेम सेल्स को एक्टिवेट कर सकते हैं, वो जीन्स जो कि आपकी डैमेज सेल को रिपेयर कर सकते हैं, ये सब वो जीन जो कि न्यूरोजेनेसिस कर सकते हैं, नए नए ब्रेन के सेल बना सकते हैं, जीन्स जो कि बॉडी का ऑक्सीडेटिव बैलेंस और माइक्रोट्यूबुलर बैलेंस चेक करते हैं, जीन जो कि सेलुलर स्ट्रक्चर को मेंटेन करते हैं, ये सब चार दिन के अंदर में खाली चेंज हो सकते हैं। कैसे? आगे आते हैं। उसके लिए शुरुआत कहां से? Thinking differently, making difficult choices, doing different things, having new experiences, feeling new emotions are important. And then when you do that, your genes actually change. ये आपको हमारी पहली पिछली टॉपिक से याद होगा, एपिजेनेटिक्स की भी हमने बात करी थी कि epigenetics is the science which is newer than genetics, कि आपकी जीन्स आपको, आप डूम्ड नहीं है, आपकी जीन्स की वजह से आप के जिंदगी में कुछ हो रहा है ऐसा नहीं, आप कैसे इस दुनिया को परसीव कर रहे हैं और क्या इंफॉर्मेशन आप, क्या थॉट्स, क्या विचार आपके मन में चल रहे हैं, उसके हिसाब से आपके जीन्स निकल के आते, उभर के आते हैं। बाकी हम तो मार्वल्स हैं, हमारी जो एडेप्टेबिलिटी है, हमारी जो चेंज में सरवाइव करने की जो क्षमता है वो तो कमाल की है। चेंज, बट ये चेंज क्या है? Change, change to be greater than your body. आप आपका शरीर नहीं है, आप जो हैं वो आपका शरीर नहीं है, आप अपने बॉडी से ग्रेटर हैं। आप इसकी जो इमोशनल कंडीशनिंग है और इमोशनल कंडीशनिंग में बॉडी क्या सोचता है कि वही मन है। नहीं, वो मन नहीं है। आगे देखते हैं उसको। हमारा जो मन है it's greater than the body habituated into predictable future हम जो इन्वायरमेंट है, उससे बड़े हैं। इन्वायरमेंट में चाहे जो भी चल रहा हो, आप देखेंगे अक्सर। और एक तो मैं एक बचपन की आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। एक बार काफ़ी एक हादसे वाली चीज़ हो गई थी। सुबह सुबह निकले थे, मुजफ्फरपुर से पटना जा रहे थे और पार्ट टू की एग्जामिनेशन होनी थी। जोलॉजी की एग्जामिनेशन थी। तो I had to reach Patna and then go to Danapur for examination. Pocket में कुछ 300 या 400 रुपए थे और अर्ली मॉर्निंग ठंडी की सुबह मुजफ्फरपुर से चले थे, बस में लूट हो गई। तो सुबह सुबह एक कॉलेज वाले स्टूडेंट को वो तमंचा सटना, जो पैसे हैं दे दो, तो पैसे के साथ उसने मेरी एडमिट कार्ड भी ले ली थी झपट के। तो मैंने हाथ जोड़ा, रिक्वेस्ट किया था कि मेरा आज परीक्षा है, एडमिट कार्ड छोड़ दो। तो उसने बाहर जाते जाते तीन सौ रुपए थे, वो रुपए तो ले लिए, बट एडमिट कार्ड फेंक दिया था मेरी तरफ़। उसके बाद काफ़ी घनेरो हुआ क्या कि उसके बाद लोगों ने जैम लगा दिया, बस में लूट हो गई ना, तो लोग गुस्से में आए और जैम लगा दिया। और हम सब परेशान थे कि कभी रास्ता खुलेगा और जा पाएँगे आगे, और खासकर मेरी परीक्षा की तैयारी और मतलब पहुँचना है फिर वहाँ से जाना है। बट उसी समय मैंने एक इंसान को देखा जो एम्बेसडर कार थी, एक सेट टाइप लग रहे थे, और वो गुनगुना रहे थे, घूम रहे थे, पान खा रहे थे। तो मैं उस खींच में भी मैंने उनको जाके पूछा कि यहाँ सब लोग परेशान हैं, सब चिंतित हैं और आप मतलब ऐसे क्यों हैं? तो उन्होंने बोला देखो मुझे फ़्लाइट है पटना में, जाके फ़्लाइट लेनी है, अभी मैं कितनी भी चिंता कर लूँ, कितनी भी सरफोरी कर लूँ, जब तक ये रास्ता खुलेगा तभी तक जा सकता हूँ। तभी इस हालत में मैं खुद को चिंता करके ब्लड प्रेशर पर चिंतित हो जाऊँ, या फिर देखेंगे पहुँच गए टाइम पर तो ठीक है, नहीं तो दूसरी फ़्लाइट ले लेंगे। हाँ, तो उन्होंने जब ये बोला तो मुझे सडनली एक बहुत बोझ मेरे सर के ऊपर से निकला कि ये आदमी इतना शांत हो सकता है, और इन्वायरमेंट एक ही है, एक ही इन्वायरमेंट में है, वो भी अटके हैं, मैं भी अटका हूँ। तो मेरे अंदर में कुछ उस समय चेंज आई। तो मैं भी आपसे वही बोलने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप, आप जो बॉडी जो हैबिचुएटेड है एक, एक प्रिडिक्टेबल फ्यूचर में, एक पहले से सोच में, आप उससे बड़े हैं, आप आपके इन्वायरमेंट से बड़े हैं। और जब भी आपको ये रियलाइजेशन होता है तो आप कुछ कुछ चेंज कर पाते हैं। बट अगर आप वही चीजें करते रहें, वही सुबह उठे वही चीज की, आ, वही लोगों से मिले, आ, वही सेम जगह गए, वही सेम एक्सपीरियंस, सेम थिंग, सब कुछ चली और एग्जैक्ट सेम टाइम पे वही चीजें करते गए, तो आपकी जो पर्सनल रियलिटी है वो आपकी पर्सनैलिटी को डिफाइन करना चालू करती है, जिसमें अभी आप हैं, मैं भी हूँ currently. So if I have to change, Dr. Joe Dispenza is saying, because every person, every object, everything, every place, it's already mapped in the brain. ये डिफ़ॉल्ट में चल रहा है।
और हम क्या है, अगर चीज़ें ठीक से हो रही हैं वी फील गुड, और जैसे ही चीज़ें ठीक से नहीं हो रही हैं वी फील बैड। तो मतलब हम क्या हो गए, विक्टिम ऑफ द एनवायरनमेंट। हमारे अनुसार एनवायरनमेंट चल रहा है तो हम फील अच्छा कर रहे हैं, हमारे अनुसार एनवायरनमेंट नहीं चल रही, हम इमीडिएटली बुरा फील करते हैं। आपको कोई आदमी नाराज कर देता है, दैट मीन्स उस आदमी का आपके ऊपर अनकॉन्शियसली इतना कंट्रोल है कि वो आपको नाराज कर सकता है। अदरवाइज खुशी और जो नाराज होने का बटन होता है हमारे आप खुद के अंदर में है। कितने लोग इसको <laughs> अग्री करते हैं कि कोई दूसरा आदमी अगर आपको नाराज कर सकता है, ये पावर किसने दिया? तो maintaining the modified state of mind is important. तो अगर आपने डिसाइड कर लिया कि मेरे को जिंदगी में चेंज लाना है, परिवर्तन लाना है, अच्छा करना है, चेंज हो जाना है, तो आपको जजिंग में वापस नहीं जाना है, कंप्लेन नहीं करना होगा, एक्सक्यूजेस नहीं देने होंगे और ना ही जस्टिफाई करना होगा कि ये उसकी वजह से ऐसा हो गया। आपको हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी पड़ेगी जिस भी सिचुएशन में आप हो। और जब भी आप इस नई चीज के लिए तैयार हो जाते तो फिर हम कल बात कर रहे थे ना, जब नई सोच आती है तो हमारी जो ब्रेन है साथ में वायर होती है, साथ में फायर भी करती है। तभी आप जब भी पॉसिबिलिटीज में बिलीव करते हैं, जब भी आप पॉसिबिलिटीज में बिलीव करते हैं, आप किसमें बिलीव कर रहे हो? सेल्फ में कर रहे हैं, आप खुद में बिलीव कर रहे हैं। और जब आप खुद में कर रहे हैं तो आप कौन है? You are part of who? Part of nature ना। सो, आप नेचर में बिलीव कर रहे हैं। तो जब भी आप प्रेजेंट मोमेंट में हैं, अवेयर हैं, तो आप पास्ट को भूल गए, आप फ्यूचर में भी चिंता नहीं है। और जब भी आप इस प्रेजेंट में हैं तो can you be in present? If you are engaged with me, if you are paying attention, आपकी अवेयरनेस जो है, अभी आप मेरे साथ हैं, पूरा शांत चित्त, एकदम शांति से सुन रहे हैं, तो आप अवेयर हैं, आप प्रेजेंट हैं अभी। और इससे बड़ा, so it is you and this is the meditative state. Instead of, अभी आप कुछ और भी कर सकते थे, अभी आप टीवी देख रहे हो सकते थे, आप अभी आप कुछ ऐसे ही मोबाइल पे कुछ देखते हुए हो सकते थे, लेकिन वो ना करके आप यहाँ हैं और इस चीज को सुन पा रहे हैं और इस चीज से कनेक्ट हो पा रहे हैं, that means you are aware, आप प्रेजेंट हैं यहाँ पे। This is big thing. Otherwise आपकी बॉडी क्या है, आप सुबह सुबह पांच एक आठ बजे बैठ जाएं मेडिटेशन के लिए अभी के समय में, और आठ बजे का समय था जबकि आप ट्रैफिक में रहते थे, आपको ऑफिस जाने की जल्दी रहती थी और आपको आदत थी वो ट्रैफिक की, ट्रैफिक में फंसने की, तो आपकी बॉडी जैसे आप मेडिटेशन में बैठेंगे और आप शांत चित्त होने की कोशिश करेंगे, आपकी बॉडी बोलेगा मजा नहीं आ रहा है, अभी तो ट्रैफिक का टाइम है, अभी तो मुझे गुस्सा होना चाहिए था। हैबिट ना, हैबिट फॉर्मेशन। और उस समय आपको ना तुरंत वो आपको बोलेगा चलो ना उठ जाते हैं, कुछ चेक कर लेते हैं। बट आप उस समय भी अगर आप खुद को स्थिर रख पाए, जब भी आपको बॉडी इशारा दे रहा है कि नहीं नहीं कहाँ बैठे हो, चलो, एक छोटी सी विक्ट्री होगी आपकी। इस छोटी सी विक्ट्री से आपने अपनी बॉडी को बताया उस मोमेंट में, उस क्षण में कि तुम मेरा मन नहीं हो।
मैं वापस रिपीट करता हूँ, आपको जैसे आप मेडिटेशन पे बैठे, आप चिंता कर रहे हैं, आप चिंता नहीं कर रहे हैं, आप मनन कर रहे हैं और उसमें आपकी बॉडी बोले उठ जाना यार, तकलीफ हो रही है, और आप नहीं उठे तो आपने एक हिंट दे दिया बॉडी को कि तुम मेरा मन नहीं हो। ये छोटी सी विक्ट्री है। और ये जो फ्रस्ट्रेशन आती है ना कुछ लोगों की कि मैं, और अक्सर लोग बोलते हैं मेडिटेशन मैं नहीं कर पाता, आप सही में आप ऐसा बोल रहे हैं? आप एक्चुअली मेडिटेशन कर रहे हैं। ये जो रेसिस्टेंस आई ना, ये जो गुस्सा आया, ये जो खींच आई है, ये पहला स्टेप है मेडिटेशन का, खुद को समझने का, अवेयरनेस का। मैं नहीं कह रहा हूँ, डॉक्टर जो डिस्पेंजा कहते हैं। तो अगर आप बैठते हैं, आप चिंतन करते हैं, आप सोच रहे हैं कुछ और आपकी बॉडी रेसिस्ट करती है, that means you are at the first stage of meditation. नहीं तो अब जैसे ही आप बैठेंगे मेडिटेशन में, आपकी बॉडी को क्या क्या चीज याद आएगी? चाय, नाश्ता, कॉफी, जो सिगरेट पीने वाले, चलो एक सिगरेट पी लेते हैं, फोन देख लेते हैं, ईमेल चेक कर लेते हैं, किसी का फेसबुक पे आ गया होगा, कोई इंस्टाग्राम पे होगा, ट्विटर देख लेते हैं क्या। बट आप उन सब हालत में भी you are not getting up, you are just, body आपको क्या बोले, उठना, चलो देख लेते, बहुत हो गया, बहुत देर से बैठे। बट अगर आप बैठे रहते हैं, आप, आप, आप उसको बोलते हैं कि नहीं नहीं मैं कहीं नहीं जा रहा हूं, तुम भी यहीं बैठो, तो आप ना एक किसको ट्रेन कर रहे हैं, एक जानवर को ट्रेन कर रहे हैं। ये कुछ लोगों ने मेरे से पूछा था कि अपनी हस्की को कैसे ट्रेन करना है। तो अगर आपके आपकी हस्की को ट्रेन करना है तो सबसे पहले जो आपका जो विचार है ना, जो मन है, उसको ये बताना है। ये छोटी-छोटी विक्ट्री से कि आप जो है ना उस मन के ऊपर एक ऐसा विल कर रहे हैं, उसके ऊपर में ऐसी एक अंकुश लगा रहे हैं, उसको बता रहे हैं कि आप उसकी प्रोग्रामिंग से ज्यादा बड़े हैं और वो आपका मन नहीं है, वो आपका, आपका बॉडी जो है वो आपका मन नहीं है, आप उसके ऊपर हैं, वो आप उसको बताते हैं। और आप जब भी बोलते हैं मैं तुम्हें बोलूंगा कभी उठना है, ना कि तुम मुझे बताओगे कि कभी उठना है, तुम मेरा मन नहीं हो, मैं मन हूं। और ये एक जो एक, एक, एक जो छोटी सी जीत है ना, बॉडी बहुत रेसिस्ट करेगी। 95% of your body would absolutely resist this. आपको अच्छे अच्छे सपने भी दिखाएगी, बोले उठ जाओ निकलो यहाँ से। बट रिसर्च क्या बोलता है कि अगर आप ये करते रहें, डॉक्टर जो डिस्पेंजा की रिसर्च बोलता है कि आप ये अपने दिमाग के ऊपर में, आपके मन के ऊपर में, ये छोटी छोटी, मन भी नहीं, मन तो अलग से, आपकी जो बॉडी है उसको बार बार ये बताते रहें कि I am in control, I am in control, sooner और लेटर the body surrenders. ये फिर रेसिस्ट करना बंद कर देता है। और जब ये होता है ना कि बॉडी रेसिस्ट करना बंद कर दिया और आपके कहने पे ये शांति से बैठ सकता है, चैन से बैठ सकता है, एक जगह रह सकता है बिना विचलित हुए, तो एक बड़ी एनर्जी रिवील होती है। Body becomes free from old habits, emotions, और ये जो क्वांटम वाली बात है, पार्टिकल और वेव, वो आप मैनिफेस्ट कर पाते हैं।
जो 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 लोग इस स्थिति में पहुँच जाते हैं तो उनकी एंगर कम हो जाती है, उनकी विजिलेंस कम हो जाती है, वो लोगों में बहुत तो मीन मेक निकालना कम कर देते हैं, राइट रॉन्ग का कॉन्सेप्ट थोड़ा कम हो जाता है उनमें। वो सबको एक पॉजिटिविटी, जॉय, पीस और बॉडी जो उस कंडीशन में होती है, वो जो प्रेजेंट मोमेंट में होती है, वो बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग होता है, उसमें बहुत कमाल की चीजें होती है। And all of a sudden आप ये भूल जाते हैं कि आप कौन हैं, आप ये भूल जाते हैं कि आपका चेहरा कैसा दिखता है, आप ये भूल जाते हैं कि आप कौन से कल्चर से हैं, आप ये भूल जाते हैं कि आप कौन से मैरिटल स्टेटस में हैं, आपकी डाइट क्या है, आपकी पास्ट क्या है। उस समय में आप कुछ नहीं, खाली आप एक अवेयरनेस में हैं, आप हैं, खुद को देख पा रहे हैं एक बाहर से, एक मेडिटेशन की हालत में। और जब भी आप इस अननोन की हालत में होते हैं, वहाँ से ही एक क्रिएटिविटी शुरू होती है। और जब हम इसको प्रॉपरली कर पाते हैं, वहीं से हमारी क्या ठीक क्या होती है। जब भी आप प्रेजेंट में होते हैं, तो अगर आप पास्ट में नहीं है और फ्यूचर में नहीं है, फ्यूचर में आप नहीं सोच रहे हैं, तो आपकी एंग्जाइटी कम हो जाएगी। एंग्जाइटी कम हो जाना मतलब हमेशा, वो तो हमारी ऑब्सेशन है ना, कल क्या होगा, कल क्या होगा। अगर आप वो भूल करके अभी प्रेजेंट में है, आपकी anxiety automatically come. Being in present can also relieve you of depression, because अगर आप प्रेजेंट में हैं और आप अच्छे थॉट सोच रहे हैं, that means आप होपलेस नहीं है, ना ही आप पावरलेस हैं। आप सोच पा रहे हैं कि मैं अपनी जिंदगी में कुछ पॉजिटिव चीजें, पॉजिटिव चेंजेस कर पाऊँगा। तो ये जो हमारा जो एनिमल पार्ट है, जो बॉडी जो एनिमल पार्ट है, उसको कंट्रोल करना, उसको कंट्रोल कर दिया तो आप में क्या आएगी? आप में पेशेंस आएगी, आप में प्यार आएगा, आप प्रिडिक्टेबल नहीं रहेंगे। फिर लोग आपको ये नहीं बोल सकते कि इसको ऐसे बोलो तो ऐसे बिहेव करेगा। लोग आपके बारे में बोलना चालू करेंगे, अरे इसमें तो कुछ चेंज आ गया, ये तो एकदम अलग ही तरीके से बिहेव कर रहा है, ये तो पहले जैसा नहीं रहा। That means आप अभी नोन से अननोन हो गए हैं लोगों के लिए। और जब ये लोग आपको देखते हैं और सडनली बोलते हैं, इसमें क्या चमत्कारिक चेंज हुआ है यार, ये कितना खुश रह रहा है, कितना जॉयफुल है, इसको तो गुस्सा ही नहीं आ रहा है, मुझे इसमें से थोड़ा सा हिस्सा चाहिए, आपके जैसा बनना है, आपके जैसा होना है। जब ये बात आती है ना, ये बहुत कमाल की चीज है। That means you are being in the present. So while being in the present we disconnect from the body. जो डिस्पेंजा साहब का बोलना है कि वो जो नो बॉडीनेस है, जो नो वन वाली जो फीलिंग है, उस समय ना आपको सेल फोन चाहिए, ना कंप्यूटर चाहिए, कुछ नहीं चाहिए आपको। आप एक ऑब्जर्वर की हालत में होते हैं, आप मेडिटेट कर रहे होते हैं। आप रिसेंटमेंट और जो इंपेशंस है उसको छोड़ के आप ग्रेटिट्यूड और फ्रीडम महसूस करते हैं, जॉय महसूस करते हैं। बॉडी का जो नियंत्रण था आपके ऊपर में वो निकल गया है और आप बॉडी को नियंत्रित कर पाते हैं। और इस हालत से फिर हीलिंग की शुरुआत होती है, क्योंकि आप जब भी जॉयफुल होते हैं, आप शांत होते हैं, आप तो कौन से केमिकल बनाओगे बॉडी में? अगर स्ट्रेस चली गई, डिप्रेशन चली गई, रिसेंटमेंट चली गई, पुराने गिल्ट चले गए, पुरानी हैबिट्स चली गई, तो आप नई चीज की शुरुआत करते हैं, नई चीज क्रिएट होती।
और ये जो थ्री डिमेंशनल रियलिटी है, उससे आप निकल करके आगे बढ़ते हैं जो क्वांटम की तरफ़। तो क्वांटम में तो टाइम भी इटरनल है। तो अगर मान लीजिए समय अनलिमिटेड है तो आप क्या क्या कर पाएँगे? क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं? So when you are in a meditative state जब भी आप एक पॉजिटिव सोच लेके चल रहे होते हैं, जब भी आपके अंदर में दया, करुणा, प्यार की भावना चल रही होती है तो आपका ब्रेन भी उसी तरह के केमिकल्स बनाता है। तो जो आपकी एनर्जी होती है, जो वाइब्रेशन होती है, जो फ्रीक्वेंसी होती है, जो इंफॉर्मेशन आप दे रहे हैं, और वो जो अवेयरनेस है, जो कॉन्शियसनेस है, वो आपकी विचारों की दुनिया बोल सकते हैं आप। ये विचारों की जो दुनिया है, इसमें कुछ भी पॉसिबल है, क्योंकि विचारों की दुनिया में जब भी आप अपने आप को अपनी बॉडी से अलग करके देख पाते हैं, when you are nobody, when you are no one, when you are nothing, you are nowhere, you have no sense of time, then you are a pure consciousness. और वो जो हालत होती है, तो डॉक्टर जो डिस्पेंजा की क्लासेस में लोगों को ये मेडिटेशन के दौरान ये ऐसे फील कराया जाता है कि आप ऑल सुपर पावरफुल हैं। और when they are thinking in that meditative stage, जब भी वो पूरी तरह से शांत होते हैं, दया करुणा से भरे हुए, शांति से भरे हुए, और वो अपनी बीमारी के बारे में ना सोच करके हेल्थ के बारे में सोचते हैं, चार से पाँच दिन के अंदर में लोगों में परिवर्तन आता है। तो क्वांटम के हिसाब से तभी आप एक इलेक्ट्रोमैग्नेट के जैसे काम करते हैं, आप उन सब चीजों को अपनी तरफ आकर्षित कर पाते हैं जो हीलिंग के लिए जरूरी है। आप उन जीन्स को एक्सप्रेस कर पाते हैं जो कि बड़ी से बड़ी बीमारियों को हटाता है। तो ये बात काफी डीप हो गई, काफी लंबी हो गई, कोशिश की मैंने समझाने की। तो सोचें इसके बारे में कि अगर मुझे नया कुछ करना है, एक नया इंसान बनना है, अपनी लाइफ में कुछ नई चीज लानी है, तो वो पुरानी सोच से, पुराने इमोशन से, पुराने ख्याल से नहीं आएगी। तो इसी के साथ आज के टॉपिक को खत्म करने की इजाजत मांगूँगा, काफी लंबी हो गई। टिप्स जो प्रैक्टिकल देना चाहूँगा, आपके विचार के ऊपर में आप सोच लगाएँ, देखें उसको, ऑब्जर्व करें किस तरह के विचार हैं, आपके जो अनकॉन्शियस बिहेवियर है उसके ऊपर ध्यान दें, थोड़ा मेडिटेशन अपनी लाइफ में लेके आए, खुद से बातें करें, पॉजिटिव सेल्फ टॉक जो होती है, खूब अच्छे से विचार करें आपको जिंदगी में क्या-क्या चीजें चाहिए। ये विचार ना करें कि जिंदगी में क्या नहीं चाहिए, ये दिमाग नहीं समझता ना, ये करके देता है आपको। आप जो सोच रहे हैं, अच्छा सोच रहे होंगे, आपकी लाइफ में अच्छा होता रहेगा। और जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन है, उसकी जो एक्शन वाला वर्ड है, तो जो आपने सोच लिया, अनकंफर्टेबल होगा चेंज करना, करें कोशिश, मैं भी करूँगा साथ में, देखते हैं कहाँ तक हम दोनों पहुँच पाते हैं। तो कल फिर मिलेंगे और कल कोशिश करूँगा थोड़ी सी इजियर टॉपिक लूँ, हेल्थ रिलेटेड कुछ, ये अवेकनिंग और माइंड वाली टॉपिक हो गई ज्यादा। तो बहुत बहुत शुक्रिया है आप सबका, आज की इस टॉपिक को ज्वाइन करने के लिए। आपके कुछ सवाल हैं तो आप बिल्कुल शेयर करेंगे, मैं बहुत कोशिश करूँगा जवाब देने की। I will be posting the link for what the bleep do we know movie जो डिस्पेंजा की लिंक भी डालूँगा, आप उसको देखें, समझें और शेयर करें कैसी कैसी चीज़ें हैं, क्या लाइफ में चल रहा है। तो आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद जो लोग आज लाइव जुड़े हैं। अगर मैंने आपको बोर कर दिया तो माफ़ी चाहूँगा उसके लिए। Abhinav Kumar ji, Dhruv Jyoti Guha, thank you. Pushkar, thank you दोस्त ज्वाइन करने के लिए। Priyaranjan Nayak, thank you joining. Rakesh Sharma ji, hello. Priyaranjan, आपको शायद मैं जवाब दे पाया हूँ how to control thought और past pain, to be in the present is what I will request. Meditation is also a big one. Like attracts like, आप सही बोल रहे हैं Rakesh Sharma ji. Dhruv Jyoti Guha, self talk. हाँ, thank you Pushkar for joining. Vasu Rastogi ji, thank you. Sandeep, thank you for your active participation today. Dhruv Jyoti Guha, thank you. Pankaj, thank you bye for joining. Pankaj आपका सवाल नहीं समझ पाया, बताएँ मुझे अलग से पिंग करके। विकास कुशवाहा जी शुक्रिया। छवि त्यागी, मुझे बहुत अच्छा लगा जान के कि आपने अपनी लाइफ में आपका ट्रांसफर मैनिफेस्ट किया सोच सोच के। आप सब लोग जुड़े हैं, आप ये बात समझ पा रहे हैं। Thank you Supriya. Telepathy बिल्कुल इट हैपन्स, जो जो आप कर पाए हैं। और Priyaranjan, meditation being in the present is my answer to you. Okay मेहमान जी शुक्रिया। Vicky, thank you so much. Uh, Supriya, thank you for joining. Papa, thank you. Okay, all is well. Sandeep, thank you so much. And uh, let's also thank some people over here. तो ध्रुवित, अमन, अंचल, विकास, मिश्रा जी, आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। कल मिलते हैं। आ, सोचें आपके दिमाग में क्या चल रहा है, सोचिए और take control. Bye, take care, bye bye guys, see you tomorrow, bye.